नमस्कार बच्चों, फाइनली क्लास टेंथ के Term 1 के एग्जाम है वो ओवर हो चुके हैं। आज आपका फाइनल एग्जाम था, लास्ट एग्जाम था इंग्लिश का एग्जाम। यहाँ पर हम सबसे पहले क्वेश्चन पेपर को रिव्यू करेंगे। क्वेश्चन पेपर का लेवल क्या था, क्या वो इजी था, मॉडरेट था या डिफिकल्ट था, एवरेज स्कोर क्या रह सकता है वो भी बात करेंगे और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आपके दोनों कोड की आंसर की को। तो चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं। आपका जो क्वेश्चन पेपर था आज का थोड़ा सा लेंथ ही था। जो सेक्शन ए था आपका रीडिंग सेक्शन था, टाइम कंज्यूमिंग था, ट्रिकी था, उसमें क्वेश्चंस थे वो भी ट्रिकी थे। दूसरा जो आज के क्वेश्चन पेपर में इश्यू था वो था कि क्वेश्चंस काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस दे दिए गए थे जो ट्रिकी थे। दो क्वेश्चन ऐसे थे जो इनकम्प्लीट भी थे, वहाँ पर भी इश्यू था कि ठीक से समझ में नहीं आ रहा था कि करना क्या है। तीसरा, काफ़ी सारे ऑप्शंस ऐसे थे क्वेश्चंस में जो बिल्कुल क्लोज थे और कुछ क्वेश्चंस में मल्टीपल करेक्ट आंसर भी दिए हुए थे, यानी कुल मिलाकर के काफ़ी सारा कन्फ्यूजन था यहाँ पर, काफ़ी सारा कन्फ्यूजन था। उन स्टूडेंट्स के लिए इजी था जो थोरोली स्टडी करके गए थे, डीपली स्टडी करके गए थे, उनके लिए इजी था, वो इजीली स्कोर कर पाएंगे, 38, 39, 40 स्कोर हो जाएगा उनका। जहां तक जिन स्टूडेंट्स मॉडरेट स्टूडेंट्स की अगर एवरेज स्टूडेंट की बात करें तो उनके लिए डिफिकल्ट लेवल का था, मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का था। तो ओवरऑल यूं कह सकते हैं कि मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का आपका क्वेश्चन पेपर था और एवरेज स्कोर 26 टू 30 के आसपास रहेगा जो एवरेज स्टूडेंट्स है उनका। ओके, आ, केवल जिन स्टूडेंट्स ने थोरोली स्टडी किए उनके लिए ईजी था तो वो ईजिली स्कोर कर पाएंगे। ओके, अब हम बात करते हैं आपकी आंसर की की। तो सबसे पहले हम आपका कोड लेते हैं 00224। ये आपका क्वेश्चन पेपर कोड है। अगर आपका ये क्वेश्चन पेपर कोड है तो पेन पेपर लेकर के आप अपने आंसर्स को नोट कर लीजिए, उसके बाद आप टैली कर पाओगे। तो यहाँ पे फर्स्ट टू फिफ्टीन क्वेश्चन है जो आपके सबसे पहले उनके आंसर को देखते हैं। फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर सी रहेगा, सेकंड का आपका ए रहेगा, थर्ड का आपका सी रहेगा, फोर्थ का बी रहेगा, फिफ्थ का ए रहेगा, सिक्स्थ का आपका डी रहेगा, सेवन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो ए रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट अगर क्वेश्चंस की बात की जाए एट्थ का, तो एट्थ जो क्वेश्चन है आपका उसका करेक्ट आंसर बी और सी रहेगा। ओके, यानी कि इसमें डबल आपके करेक्ट आंसर रहेंगे। नाइन्थ का बी रहेगा, टेंथ का बी रहेगा, इलेवेंथ का आपका सी रहेगा, ट्वेल्थ का आपका बी रहेगा, थर्टींथ का आपका ए रहेगा, फोर्टींथ का आपका करेक्ट आंसर है वो सी रहेगा। उसके बाद फिफ्टींथ अगर क्वेश्चन की बात की जाए तो करेक्ट आंसर आपका ए रहेगा। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट आपका सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से हम आगे थर्टी तक बात करेंगे। तो जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है उसका करेक्ट आंसर सी रहेगा। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ये जो अनऑफिशियल आंसर की है, ऑफिशियल आंसर की जो cbse की तरफ से आएगी वो जैसे ही मुझे अवेलेबल होगी टेलीग्राम के चैनल के ऊपर आपको उसकी पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। ठीक। उसके बाद सेवनटीन्थ जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर बी रहेगा, एटीन्थ का बी रहेगा, नाइनटीन्थ का ए रहेगा, ट्वेंटीथ का बी रहेगा, ट्वेंटी फर्स्ट का आपका सी रहेगा, ट्वेंटी सेकेंड जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर आपका डी रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात की जाए ट्वेंटी थर्ड, उसका करेक्ट आंसर है आपका बी रहेगा, ट्वेंटी फोर्थ का ए रहेगा, ट्वेंटी फाइव का डी रहेगा, ट्वेंटी सिक्स का सी रहेगा, ट्वेंटी सेवन का बी रहेगा, ट्वेंटी एट का भी बी रहेगा, ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर है वो सी रहेगा। थर्टी की अगर बात की जाए क्वेश्चन नंबर थर्टी, उसका करेक्ट आंसर आपका रहेगा सी। ठीक, तो ये हो गए आपके फर्स्ट थर्टी क्वेश्चन। उसके बाद थर्टी वन टू अगर फोर्टी फाइव की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, तो इसका करेक्ट आंसर सी रहेगा। थर्टी टू है उसका ए रहेगा, थर्टी थ्री का बी रहेगा, थर्टी फोर्थ का ए रहेगा, थर्टी फिफ्थ का बी रहेगा, थर्टी सिक्स का ए रहेगा, थर्टी सेवन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो बी रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट टू आगे अगर हम देखें फोर्टी फोर तक, तो थर्टी एट जो क्वेश्चन नंबर है उसका करेक्ट आंसर बी रहेगा, थर्टी नाइन का डी रहेगा, फोर्टी का डी रहेगा, फोर्टी वन का बी रहेगा, फोर्टी टू जो क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सेकेंड उसका डी रहेगा, फोर्टी थर्ड का ए रहेगा, फोर्टी फोर का आपका करेक्ट आंसर है वो रहेगा सी, फोर्टी फिफ्थ का आपका डी रहेगा। ओके, तो ये हो गए आपके फर्स्ट फोर्टी फाइव क्वेश्चंस। उसके बाद फोर्टी सिक्स टू सिक्सटी की अगर बात की जाए तो फोर्टी सिक्स जो आपका क्वेश्चन नंबर है उसका करेक्ट आंसर आपका रहेगा डी, फोर्टी सेवन्थ का डी रहेगा, फोर्टी एट्थ का आपका सी रहेगा, फोर्टी नाइन्थ का आपका बी रहेगा, फिफ्टी जो क्वेश्चन नंबर है उसका बी रहेगा, फिफ्टी फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन है उसका सी करेक्ट आंसर रहेगा, फिफ्टी सेकेंड का आपका करेक्ट आंसर है वो बी रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट हम क्वेश्चन को अगर देखें fifty third to sixty, question number जो फिफ्टी थर्ड है उसका करेक्ट आंसर आपका रहेगा बी, फिफ्टी फोर्थ का सी, फिफ्टी फिफ्थ का डी, फिफ्टी सिक्स्थ का बी रहेगा, फिफ्टी सेवन्थ का सी रहेगा, फिफ्टी एट्थ का आपका ए रहेगा, फिफ्टी नाइन्थ जो क्वेश्चन नंबर है उसका करेक्ट आंसर आपका बी रहेगा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है तो उसका करेक्ट आंसर आपका डी रहेगा। ओके, तो कई सारी चीज़ें मैं क्लियर कर दूं कि ये अनऑफिशियल आंसर किए, एक आध क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकता है, दूसरा ये मैंने नहीं प्रिपेयर किए क्योंकि एग्जाम में ड्यूटी होती है तो सिक्स सिक्स थर्टी तक हमें स्कूल में ही रुकना होता है, सारी प्रोसेस को कंप्लीट करके जाना होता है। और ऑफिशियल आंसर की CBSE की तरफ से जब भी आएगी तो तुरंत विद इन वन मिनट आपके जैसे ही मिलेगी आपको मिल जाएगी टेलीग्राम के चैनल के ऊपर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, अब हम नेक्स्ट कोड की बात करते हैं। आपका जो क्वेश्चन पेपर कोड था double zero two one four, double zero two one four, ये जिनका क्वेश्चन पेपर कोड है तो उसकी आंसर की आप देख लीजिए, उसके जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर ए रहेगा। ओके, फर्स्ट का ए रहेगा, सेकंड का बी रहेगा, थर्ड का ए रहेगा, फोर्थ का डी रहेगा, फिफ्थ का सी रहेगा, सिक्स्थ का सी रहेगा, सेवन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो ए रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो आपके क्वेश्चन है एट्थ, एट्थ का आपका बी रहेगा, नाइन्थ का आपका सी रहेगा, टेंथ का डी रहेगा, इलेवंथ का डी रहेगा, ट्वेल्थ का ए रहेगा, थर्टींथ का डी रहेगा, फोर्टीनथ का आपका करेक्ट आंसर है वो सी रहेगा। उसके बाद फिफ्टींथ अगर क्वेश्चन की बात की जाए तो फिफ्टींथ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका सी रहेगा। उसके बाद सिक्सटीन टू थर्टी जो क्वेश्चन है आपके उसके करेक्ट आंसर भी मैच कर लीजिए, टैली कर लीजिए। सिक्सटींथ जो आपका क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर आपका बी रहेगा, सेवनटीन्थ का बी, एटीन्थ का बी, नाइनटीन्थ का सी, ट्वेंटीथ का ए, ट्वेंटी फर्स्ट का ए, ट्वेंटी सेकेंड है उसका करेक्ट आंसर आपका बी रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो आपके क्वेश्चन है ट्वेंटी थर्ड से लेकर के ट्वेंटी नाइन तक, तो ट्वेंटी थर्ड है उसका करेक्ट आंसर बी रहेगा, ट्वेंटी फोर्थ का सी रहेगा, ट्वेंटी फाइव का सी ट्वेंटी फिफ्थ का सी रहेगा, ट्वेंटी सिक्स का बी रहेगा, ट्वेंटी सेवन्थ का डी रहेगा, ट्वेंटी एट्थ का बी रहेगा, ट्वेंटी नाइन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो ए रहेगा। उसके बाद थर्टी जो क्वेश्चन नंबर है उसका करेक्ट आंसर आपका डी रहेगा। Thirty one to forty five जो क्वेश्चन नंबर है उसके करेक्ट आंसर आप टैली कर लीजिए। जो थर्टी फर्स्ट आपका करेक्ट क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर आपका डी रहेगा, थर्टी सेकेंड का बी, थर्टी थर्ड का ए, थर्टी फोर्थ का ए, थर्टी फाइव का बी, थर्टी सिक्स का बी, थर्टी सेवन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो ए रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट आपके thirty eight to four forty five की अगर बात की जाए तो थर्टी एट्थ का आपका बी रहेगा, थर्टी नाइन्थ का ए, फोर्टी का बी, फोर्टी वन का सी, फोर्टी टू का ए, फोर्टी थर्ड का आपका सी रहेगा, फोर्टी फोर का आपका करेक्ट आंसर है वो बी रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट आपका forty five, question number forty five है उसका करेक्ट आंसर आपका ए रहेगा। क्लियर। उसके बाद हम लास्ट फिफ्टीन जो क्वेश्चन रह गए आपके कोड के तो उसके भी टैली कर लेते हैं। आपका फोर्टी सिक्स जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर डी रहेगा। ओके, डी, फोर्टी सेवन्थ का ए, फोर्टी एट्थ का सी, फोर्टी नाइन्थ का सी, फिफ्टी का डी, फिफ्टी वन जो क्वेश्चन है उसका ए रहेगा, फिफ्टी सेकेंड है उसका सी रहेगा। उसके बाद लास्ट जो सेवन आपके क्वेश्चन है उसके बाद आपका रह जाएगा फिफ्टी थर्ड, लास्ट जो एट है उसमें फिफ्टी थर्ड का आपका सी रहेगा, फिफ्टी फोर्थ का आपका बी रहेगा, फिफ्टी फिफ्थ का ए रहेगा, फिफ्टी सिक्स जो क्वेश्चन है उसका सी रहेगा, फिफ्टी सेवन्थ का ए रहेगा, फिफ्टी एट्थ का डी रहेगा, फिफ्टी नाइन्थ का आपका करेक्ट आंसर है वो सी रहेगा। सिक्सटी अगर क्वेश्चन की बात की जाए तो उसका करेक्ट आंसर आपका ए रहने वाला है। तो ये था आपका सेकंड कोड जिसकी आंसर की मैंने शेयर की। तो ये अनऑफिशियल आंसर की है, जैसी ऑफिशियल आंसर की मिलेगी तो उसके साथ भी आप टैली कर सकते हो। ओके, उसके साथ भी आप टैली कर लीजिएगा और उसको कहाँ पर मिलेगी वो आपको जैसे यहाँ स्क्रीन के ऊपर विजिबल है, ये टेलीग्राम का चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर ये आंसर की मिल जाएगी। अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, क्योंकि Term 1 में जैसे हमने सारा कंटेंट, सारा मटेरियल सब कुछ आपके साथ शेयर किया था, वैसे ही Term 2 का जो भी डिटेल्स होगी, जो भी पीडीएफ फॉर्मेट में होंगे, जो भी चैप्टर्स होंगे, जो भी लिंक होंगे, वो सारे के सारे आपको यहाँ पर मिलते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, अगर करना चाहो तो आपके डाउट्स क्वेश्चन है वो आप वहाँ पर ले सकते हो। आज के इसमें बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.